बहुत तेज बारिश होने लगी है और यहाँ पे अलर्ट भी जारी कर दिया गया है। हेलो दोस्तों, नमस्ते, आदाब, सत श्री अकाल, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल में। मैं हूँ अर्जुन और आप देख रहे थे अर्जुन ब्लॉगर। दोस्तों, बहुत दिनों के बाद हमने अभी ट्रैवलिंग स्टार्ट की है और मैं आज बहुत ही अच्छे जगह पे आया हूँ आपको दिखाने के लिए। तो आज हम आए हैं goa. तो ये देखो मेरे पीछे आप goa का बोर्ड है, इस पर लिखा है मापुसा। तो अभी मैं मापुसा में हूँ और हम लोग अभी पणजी में गए थे। पणजी में मैंने यहाँ पे बाइक रेंट करी, मैं आपको बाइक भी दिखाता हूँ। ये देखो बाइक इस तरह से है, ये एक्टिवा सिक्स जी बाइक है। तो जो गाड़ी का रेंट है दोस्तों, मैं आपको बताता हूँ, गाड़ी का रेंट है चार सौ रुपये पर डे। पाँच सौ रुपये उन लोगों ने मुझे मेरा डिपॉजिट चार्जेस लिया है और मैंने दो दिन के लिए गाड़ी ली है। तो ये एक्टिवा है। अगर आप जब भी गाड़ी लेते हो दोस्तों, तो कभी भी गाड़ी लेते हो तो आप उसका एक वीडियो बनाया करो, ताकि अगर उस पर कुछ स्क्रैचेस वगैरह आ भी गए तो स्क्रैचेस आने के बाद आप जब वो लौटा देते हो तो वो लोग अगर स्क्रैचेस आपको रिकॉर्ड नहीं किए आपने, तो वो लोग आपको स्क्रैचेस बता के आपको ज़्यादा आपसे पैसे ले लेंगे। इसके लिए कभी भी अगर आप गाड़ी लेते हो तो प्लीज़ उसका एक वीडियो बनाया करो, उसके बाद ही आप गाड़ी लिया करो। तो अभी ये है हमारी गाड़ी हमारे साथ, अभी हम जाएंगे baga beach. तो दोस्तों चलो अपन एक्सप्लोर करते हैं आज baga beach. अभी हम तो दोस्तों फाइनली हमने पेट्रोल भी डाल दिया। तो अभी पेट्रोल डालने के बाद हम अब जाएंगे baga beach. तो हम आज आपको baga beach एक्सप्लोर कराएंगे। वीडियो में पूरा बने रहना दोस्तों, बहुत ही मस्त वीडियो ब्लॉग बनने वाला है आज आपको पूरा baga beach का। और इस September महीने में दोस्तों आपको अगर goa beach का प्लान करना है, goa घूमने का, तो ज़रूर आप प्लान करना, क्योंकि बहुत अच्छा मौसम है यहाँ पे, ज़्यादा धूप नहीं है और धूप है मतलब, लेकिन बारिश का मौसम भी है, तो आपको इतना धूप का वो नहीं मिलेगा, ज़्यादा आपको फीलिंग नहीं मिलेगा धूप का। तो आपको बारिश गिरती है इधर बीच बीच में, बहुत ज़्यादा बारिश हो रही है, तो आप आ सकते हो, बहुत ही मस्त मौसम है, आप आके बीच का एंजॉय कर सकते हो। है कुछ इस तरीके से नज़ारे goa के गलियों के, बहुत ही मस्त मौसम है यार। मैं तो बोलता हूँ आप फिक्स आ जाओ goa. अभी हवा चल रही होगी, मेरा आवाज़ नहीं आ रहा होगा आपको, लेकिन आप पक्का goa आना दोस्तों, बहुत ही मज़ा है यार, एक नंबर वातावरण है, पूरा माहौल है।
Goa के रोड आपको बहुत क्लीन मिलेंगे, मतलब गंदे वगैरह थोड़ा सा भी नहीं मिलेगा आपको। और अभी बारिश भी आ रही है, शायद हम कहीं पे रुकते हैं यार, बारिश आ रही है, रुक ही जाते हैं हम लोग। रुक अभी हम baga beach के बहुत नज़दीक पहुंच रहे हैं, हम baga beach के बहुत नज़दीक आए हैं। अभी हम baga beach जाके आप लोगों को पूरा व्यू दिखाऊंगा यार, बहुत मस्त व्यू है। तो एक सजेशन दूंगा, आप Goa आ जाओ, पक्का आ जाओ, एंजॉय करो यार। बहुत मतलब मेरा बहुत दिनों से प्लान था कि मैं Goa आऊँगा, लेकिन कुछ प्लान ऐसा मतलब उड़ता उड़ता जा रहा था, लेकिन फाइनली अभी मैंने बना ही लिया और मैं आ गया। और आप लोगों के लिए आ गया हूँ मैं। बहुत दिनों से अपने चैनल पे ट्रैवलिंग के वीडियो नहीं थे, तो फाइनली अभी ये वीडियो आप मैं बना रहा हूँ आपके लिए।
सामने जो आप देख रहे हो वो एक चर्च है। यह चर्च बहुत ही अद्भुत, मस्त और एकदम सुंदर दिख रहा है। दोस्तों, Goa में आपको चर्च जगह जगह देखने को मिलेंगे। Goa में आपको मंदिर भी देखने को मिलेंगे, लेकिन चर्च आपको ज़्यादा देखने को मिलेंगे। Goa में पॉपुलेशन की बात की जाए तो हिंदू पॉपुलेशन सबसे ज़्यादा है और उसके बाद सेकंड पॉपुलेशन है ईसाइयों की। baga beach के बहुत ही ज़्यादा नज़दीक है। दोस्तों, Goa में आप एक चीज़ नोटिस करोगे, यहाँ पे साइड में देख रहे हो आप एक विलाज, इतने प्यारे प्यारे और इतने सुंदर विलाज यहाँ पे आपको देखने को मिलेंगे। और नारियल के पेड़ों की तो बात करना ही मत दोस्तों, यहाँ पे आपको लोगों से ज़्यादा नारियल के पेड़ मिलेंगे। और मैंने एक चीज़ नोटिस की, यहाँ के घर इतने सुंदर होते हैं ना, आपको ज़्यादा सुंदर घर होते हैं। यही सुंदरता आपको अपनी तरफ आकर्षित करती है और यही Goa की है खासियत है।
दोस्तों फाइनली हम baga beach पे आ गए। ये देखो नज़ारा, ओ my God, बहुत ही शानदार नज़ारा है यार। ये देखो पब्लिक कितनी आई है यहाँ पे, पूरी पब्लिक है यहाँ पे। और ये देखो यहाँ पे होटल है, इस होटल में आप कुछ भी खा सकते हो। और पब्लिक देखो यहाँ पे पीछे, तो पीछे से नज़ारा ये कुछ इस तरह से है baga beach का।
Goa राज्य की राजधानी पणजी से करीब सोलह किलोमीटर दूर baga beach उत्तर गोवा के बागा गांव में स्थित है। यह गोवा का एक बहुत ही लोकप्रिय बीच है, जहां बागा नदी का संगम समुद्र से होता है, इसलिए इस बीच का नाम baga beach है।
दोस्तों ये देखो मेरे पीछे आप देख सकते हो baga beach, वहाँ पे लिखा हुआ है, शायद दिख नहीं रहा होगा और मेरा आवाज़ भी नहीं आ रहा होगा क्योंकि मैं यहाँ पे बहुत ज़्यादा हवा आई है, बहुत मतलब एकदम ज़्यादा यहाँ पे हवा है, बहुत ज़्यादा, बहुत निसर्ग मस्त है। देखो समंदर का पूरा नज़ारा पीछे देख सकते हो आप, बहुत ही शानदार नज़ारा है। और ये देखो वहाँ पे विला देखो कितना सुंदर लग रहा है यार। और पब्लिक इतनी है ना यार, यहाँ पे इतनी पब्लिक है। ये देखो पब्लिक अभी बाहर निकाल रहे हैं और बारिश भी हो रही है यार। बहुत अच्छा नज़ारा है baga beach का, आप पक्का आना baga beach में, बहुत इंजॉय मिलने वाला है आपको। यहाँ पे आप आके आने के बाद यहाँ पे राइड भी कर सकते हो, बोट राइडिंग वगैरह बहुत ज़्यादा सब चीज़ें हैं यहाँ पे अवेलेबल। लोग अभी भी पानी के अंदर है, देख लो पीछे यहाँ पे, लेकिन लोग इंजॉय बहुत कर रहे हैं यार, बहुत ज़्यादा इंजॉय कर रहे हैं। ये देखो पब्लिक यहाँ पे, बारिश भी आने वाला है। आपको मैं पीछे से पीछे वाले कैमरे से आपको नज़ारा दिखाता हूँ पब्लिक का।
baga beach बहुत ही ज़्यादा सुंदर और बहुत ही ज़्यादा क्लीन बीच है। यहाँ पे बहुत दूर दूर से लोग बीच का एंजॉय लेने के लिए आते हैं। यहाँ पे आप बनाना राइड्स या पैराग्लाइडिंग जैसी आप एक्टिविटीज़ कर सकते हो।
दोस्तों बहुत ही तेज़ यहाँ पे बारिश होने स्टार्ट हो गई है और जल्दी से जल्दी यहाँ पे सब लोग भाग रहे हैं। देखो मेरे पीछे सब लोग भाग रहे हैं। बारिश खुल गई है दोस्तों और हमें अभी आए हैं फिर से baga beach के ऊपर, लेकिन यहाँ पे अलर्ट जारी कर रहे हैं लोग कि वहाँ पे जाओ मत कोई, क्योंकि अलाउड नहीं है, तो भी पब्लिक वहाँ पे अंदर जा रही है। तो ऐसा नहीं करना चाहिए, उनकी भी बात माननी चाहिए क्योंकि उनको पता रहता है कि कब मतलब बाढ़ आ सकती है या कभी अलर्ट होना चाहिए, उनको पता रहता है, तो उनकी बात माननी चाहिए पब्लिक को। सो ये कुछ इस तरह से देखो पीछे तो भी पब्लिक है। ये देखो यहाँ पे बारिश की वजह से यहाँ पे बोट राइडिंग वगैरह नहीं हो रहा है, इसलिए हम लोग अभी बोट राइडिंग नहीं करेंगे, लेकिन बारिश होती तो हम पक्का बोट राइडिंग करते इसलिए। लेकिन अभी ऑप्शन नहीं है हमारे पास बोट राइडिंग करने के लिए क्योंकि बारिश चालू है तो सब बंद है यहाँ पे। ये लोग अलर्ट जारी कर रहे हैं कि कोई घुसो मत यहाँ पे। तो अभी हम लोग यहाँ पे अब अभी आए हैं, मैं आप लोगों को थोड़ा सा पीछे का व्यू दिखाता हूँ बैक कैमरे से।
यहाँ बीच के पास में ही आपको बड़े बड़े होटल्स मिल जाएंगे। जो लोग सस्ती बियर पीने के शौकीन हैं वो लोग यहाँ पे आके सस्ती बियर का आनंद ले सकते हैं, और जो लोग बीच के शौकीन हैं वो लोग यहाँ पे आके बीच का भी आनंद ले सकते हैं। खैर मैं।
दोस्तों Goa का जो समंदर है देखो इतना क्लीन है ना, इतना क्लीन है, आपको नीचे की ज़मीन भी दिख जाएगी। लेकिन जो हमारे मुंबई के बीच है ना, वो हमारी पब्लिक ने बहुत गंदे कर रखे रखे। मतलब मैं बुराई नहीं कर रहा हूँ, सच्चाई बता रहा हूँ आपको। यहाँ का जो बीच है ना, मैं आपको दिखाता हूँ, देखो कितना क्लीन है, यहाँ पे ज़मीन दिखती है। लेकिन मुंबई के हमारे कोई भी बीच में ज़मीन दिखती ही नहीं है आपको। पहले आप बीच का ये देख लो, आप कितना क्लीन है, मैं आपको दिखाता हूँ पीछे देख लिया कितना क्लीन है यहाँ का बीच। तो मैं आप सबको एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, मतलब आप ये वीडियो के द्वारा मैं रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, जो भी बीच के पास हमारे मुंबई में घूमने जाते हैं, यार मुंबई के बीच को क्लीन करो यार, ये बीच बहुत ज़्यादा क्लीन है। मतलब मैं अगेन बोल रहा हूँ, मैं बुराई नहीं कर रहा हूँ, लेकिन मैं सच्चाई बता रहा हूँ। मैं जितने भी बीच पे मुंबई में गया हूँ ना, उतने बीच में मुझे आज तक ऐसा बीच कहीं नहीं दिखा। बहुत ही ज़्यादा गंदे बीच है हमारे मुंबई में, और वो गंदे बीच होने का कारण पब्लिक ही है, वो हम ही है जो वहाँ पे घूमने जाते हैं और वहाँ पे कचरा करते हैं। तो प्लीज़ आप जहीं पे घूमने जाते हो तो वहाँ पे कचरा मत करो, क्लीन रखो। तो दोस्तों ये था कुछ इस प्रकार से baga beach का नज़ारा और baga beach का व्यू। पूरा मैंने आपको व्यू दिखा दिया और यही बहुत ही अच्छा, मतलब मैं पर्सनली रिकमेंड करूँगा आपको कि यहाँ पे आपको ज़रूर आना चाहिए। और दूसरी बात, जब भी आप इस तरह के बीच देखते हो बहुत ही ज़्यादा क्लीन, तो बहुत मन करता है कि यहाँ पे हम टाइम स्पेंड करें। मुझे तो ये पर्सनली ये बीच बहुत अच्छा लगा, तो I hope कि आपको भी ये बीच अच्छा लगा होगा। तो प्लीज़ अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगता है तो आपको इस वीडियो को आपके दोस्त के साथ शेयर करना, वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। और ऐसे ही नेक्स्ट ब्लॉग में मैं Arambol बीच का व्यू दिखाऊंगा आपको, Arambol बीच का मैं आपको पूरा मैं एक्सप्लोर करूंगा। तो ऐसे ही ब्लॉग के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करना। तो आज के लिए इतना, फिर मिलते हैं और एक नए वीडियो में। तब तक के लिए bye bye, take care, keep travelling, keep enjoying.